Hi everyone, welcome to JR Talks YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों, अगर आप एक स्टूडेंट हो, अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो अपने लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा अचीव करना चाहते हो, तो दोस्तों ये जो वीडियो है ना, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये आज का जो वीडियो है उसका टाइटल जो है कि फाइंड योर Ultimate Goal, यानी कि हम एज ए ह्यूमन बीइंग हम अपने लाइफ में जब इनिशियल डेज में होते हैं, यानी जब हम स्टडी कर रहे होते हैं, तो हम अपने लाइफ में कोई भी गोल्स नहीं बनाते, ठीक है ना। एकेडमिक्स गोल्स तो होने ही चाहिए, लेकिन साथ ही में कई सारे और जो गोल्स होते हैं हमारे लाइफ में, उसको कैसे अचीव करना है, हमारा मेन टारगेट क्या है, शॉर्ट टर्म गोल्स क्या है, लॉन्ग टर्म गोल्स क्या है, ये सभी चीज को हमें डिजाइन करना पड़ेगा। और डिजाइन अगर नहीं किया तो किस तरीके से करना है वो आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो बहुत सारे ऐसे जो स्टूडेंट्स होते हैं जो क्या करते हैं ना, उनको अपने लाइफ में क्या करना है वो पता ही नहीं होता है। मैं अपनी अगर मैं बात करूं, जब मैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में था, तो जैसे कि आज के डेट में हमें पता है कि M S T C T क्या होता है, महाराष्ट्र बोर्ड का, जेई क्या होता है, नीट क्या होता है, या फिर जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम सच एज यूपीएससी हो गया और एसएससी हो गया और आरआरबी हो गया, and there are so many other competitive exams, वो आज के बारहवीं तक के बच्चों को पता है, क्योंकि अवेयरनेस इतना क्रिएट हो चुका है, इतना सोशल मीडिया यूसेज है, यूट्यूब है, बाकी चीजें हैं जिनके माध्यम से लोगों को पता चल जाता है अर्लियर टाइम पे। लेकिन हम जब छोटे थे, हम जब टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में थे, तो हमें कुछ आइडिया नहीं था कि ये सब चीज़ होता भी क्या है। तो इसीलिए ऐसे गिने चुने लोग होते थे जिनको ये सब चीज़ पता होता था, because इनके पेरेंट्स या फिर उनके रिलेटिव्स कोई ना कोई इस माहौल में होता था, तो वो बता देते। मेरे में ऐसा नहीं था, मेरे कई सारे फ्रेंड्स थे जिनको कोई भनक ही नहीं था, कोई आइडिया नहीं था कि यार अगर अच्छे से किया जाए तो जेई क्लियर हो सकता है, जेई के बाद हम जेई एडवांस कर सकते हैं, मेंस में जा सकते हैं, मतलब आईआईटी लेवल तक पहुंचा जा सकता है, मतलब ये कुछ पता ही नहीं था। तो हम लोग ने उस प्रकार गोल ही नहीं बनाया। और अपने लाइफ में जब गोल हम नहीं बनाते तो कहीं ना कहीं हम थोड़ा सा अपने लाइफ को कॉम्प्रोमाइज कर बैठते हैं, हमारे स्टडी में कॉम्प्रोमाइज कर बैठते हैं, हमारे गोल्स के प्रति, हमारे करियर के प्रति कॉम्प्रोमाइज कर देते हैं। आप भी अगर आप डिसाइड करो, आज के डेट में मैं आपसे सवाल पूछता हूँ कि आप एक दसवीं के स्टूडेंट हो मान लो, तो आपने डिसाइड कर लिया है क्या कि आप इंजीनियर बनना चाहते हो, डॉक्टर बनना चाहते हो? अगर आपको इंजीनियर बनना है तो कौन सा इंजीनियर बनना सही रहेगा, या फिर किस कॉलेज में एडमिशन लेना सही रहेगा, या फिर सेम डॉक्टर में, या फिर सेम कोई और चीज, क्या आपका इंटरेस्ट है? कभी आपने सोचा है कि आपका इंटरेस्ट क्या है, कि आपको कौन सा काम करने में मजा आता है? कभी आपने सोचा है? क्योंकि हम इस प्रकार से सोचते ही नहीं है, हम यही सोचते हैं गो विद the flow, जैसा हो रहा है चलने दो, एग्जाम आएगा, एग्जाम के लिए पढ़ेंगे, एग्जाम क्लियर करेंगे, अच्छे परसेंटेज निकालेंगे, कम परसेंट निकालेंगे, चलेगा, कोई बात नहीं, बस आगे बढ़ते रहना है। रैट रेस लगी पड़ी है। रैट रेस मतलब एक आगे चलता है तो उसके पीछे पीछे सब चल पड़ते हैं, और वही चीज आज भी हो रहा है कहीं ना कहीं। तो यार इसीलिए ये वीडियो मैं बना रहा हूं जस्ट कि आपकी आंखें खुल सके और आपको इस डायरेक्शन में भी सोचने के लिए हेल्प हो सके कि यार हमारे लिए गोल्स बनाना, लाइफ में एक करियर होना, ये कितना ज़्यादा जरूरी है। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, बहुत ही इंटरेस्टेड इंटरेस्टिंग वीडियो होगा। तो सबसे पहले तो यार आपको एक काम करना है, think and decide of things you want to do. आपको सोचना है और डिसाइड करना है जो भी आप करना चाहते हो या फिर आपको क्या पसंद है वो आप सोचो। कभी एक दिन अकेले में बैठे हो अपने आप से सवाल पूछा है आपने? जैसे मैं कभी कभी क्या होता था ना कि आ, कुछ टेंशन आ गया, फ्रस्ट्रेशन हो गया, तो आ, मैं जाता था आराम से कोई भी पार्क या फिर कोई ऐसा जगह जहां पे मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे, अकेले में अकेले में जाके अपने आप से सवाल पूछता था कि मुझे क्या पसंद है, मुझे क्या करना चाहिए, अब मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। तो वैसे आप भी कर सकते हो। अगर आप श्योर नहीं हो कि आपको क्या आता है तो आप अपने आप से पूछो कि आपको खाना बनाना पसंद है, तो आप आगे जाके आप इस फील्ड में बहुत अच्छा जा सकते हो। ऐसा नहीं है ना कि खाना बनाने वाले सिर्फ बावर्ची कहलाते हैं, खाना बनाने वाले मास्टर शेफ भी कहलाते हैं और बड़े बड़े होटल इंडस्ट्रीज के मालिक भी कहलाते हैं। समझ में आ रहा है? तो जरूरी नहीं है आपको क्या वीडियो बनाना अच्छा लगता है, यूट्यूबर बन सकते हो, छोटे मोटे यूट्यूबर ने बड़े लेवल पे पहुंच सकते हो। कब कौन तरक्की कर ले पता नहीं है। आज के डेट में हम लोग देखते हैं कितने सारे ऐसे यूट्यूबर है सारे कि आ, जब उनको हम लोग देखते हैं तो हमको लगता है कि यार ये तो नॉर्मल है, हम जैसे इंसान है, लेकिन यार उन्होंने कुछ तो ऐसा काम किया होगा, कुछ तो ऐसा योगदान दिया होगा कि वो लोग बहुत आगे बढ़ चुके हैं, आज इतना ज्यादा तरक्की कर चुके हैं। समझ में आ रहा है? तो ये सब चीजें जो है ना, ये बहुत ही ज्यादा सोचने वाली बात है, बट उन्होंने एक प्लान करके चला। तो ये आपको भी करना है कि यार आपके लाइफ में आपको क्या पसंद है, यूट्यूब करना पसंद है, पढ़ाई करना पसंद है, पढ़ाई में आप बहुत अच्छे हो, स्टडी करना पसंद है, याद करना पसंद है, लिखना पसंद है, क्या पसंद है, गाना गाना, डांस करना, क्रिकेट खेलना, फुटबॉल खेलना, बहुत सारी चीजें हैं वैसे तो, लेकिन क्या पसंद है वो अपने आप से पूछो और जिसमें भी आप पसंद रहोगे उसको लिखो बैठ के कि यार ये ये चीजें मुझे पसंद है। तो आपको सबसे पहले तो एक ही काम करना है कि आपका पसंद नापसंद क्या है वो लिखो बैठ के। दूसरा काम क्या करना है, write down your task and goals. अब आप उस पसंदीदा चीज के लिए आप क्या कर सकते हो, क्या आप उसमें अपना फ्यूचर बनाना चाहते हो कि आप सिर्फ पैशन के लिए उसको छोड़ रहे हो। दो चीज है ना, एक तो आप उसको पकड़ के, जैसे आप क्रिकेट खेलना पसंद है आपको, तो या तो आप क्रिकेट को लेके बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हो, क्लब ज्वाइन कर रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, ट्रेनिंग ले रहे हो, हार्ड बॉल क्रिकेट खेल रहे हो, फिर जाके किसी में सिलेक्शन होगा, फिर जाके रणजी खेल रहे हो, तब जाके इंडियन टीम में पहुंचोगे। तो उतना स्ट्रगल करने के लिए तैयार हो तो आप उसको अपना करियर मान के चल सकते हो और मेहनत कर सकते हो उसमें। ट्राई तो करना पड़ेगा ना, जरूरी नहीं है हर इंसान जो क्रिकेट खेला और इंडियन टीम में एक बार पहुंचा तो वो सब सचिन तेंदुलकर बन गए या फिर एम एस धोनी, विराट कोहली बन गए, ऐसा तो नहीं होगा। कोई ऐसे भी क्रिकेटर थे जो एक साल क्रिकेट खेले, चार मैच क्रिकेट खेले, पांच मैच क्रिकेट खेले और उसके बाद कभी जिंदगी में अपने इंडिया के लिए खेल नहीं पाए। तो ऐसे भी लोग हैं। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको सक्सेस मिलेगा, लेकिन आपके हाथ में है कि आप मेहनत करते रहो, सफलता मत देखो, सफलता एक ना एक दिन अपने आप मिलेगी। ये पहला काम कर सकते हो। दूसरा काम, जो आपने टास्क बनाए हैं कि यार जो ये चीज मुझे पसंद है, इसको आप एज ए पैशन फॉलो कर सकते हो। बाकी जो आपकी रेगुलर स्टडी चल रही है उसके भरोसे आप चल रहे हो और बाकी चीजें एज ए पैशन आप करोगे। तो आपका अपना गोल्स और टास्क बनाना जरूरी है। गोल्स मैं हमेशा बोलता हूं दो टाइप के गोल्स बना सकते हो, शॉर्ट टर्म गोल्स और लॉन्ग टर्म गोल्स। एक शॉर्ट टर्म गोल्स होता है कि आपको लाइक हफ्ते में क्या अचीव करना, महीने में क्या अचीव करना, और लॉन्ग टर्म गोल की एक साल, दो साल, आने वाले पांच साल में मुझे क्या अचीव करना, ये जरूर करना। एंड डोंट टेल एवरीवन, Don't tell everyone about your goals. अपने गोल्स के बारे में ज्यादा लोगों को मत बताओ, सिर्फ आपको पता होना चाहिए, आपका कोई बहुत क्लोज फ्रेंड्स है उसको पता होना चाहिए, या फिर आपके माँ बाप भाई बहन कोई ऐसा क्लोज है आपके तो उनको बताओ। क्योंकि एक चीज मैंने आपको कई बार बताई भी और एक डायलॉग मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि यार मेहनत ना इतनी खामोशी से करो कि सफलता जो है ना शोर मचा दे। यानी आपको मेहनत इतनी खामोशी से करना है कि आपको कोई डिस्ट्रैक्ट ना कर सके, आपको कोई टांग पकड़ के नीचे ना खींच सके। और जिस दिन आपको सफलता मिलेगी ना उस दिन तो अपने आप तहलका मच जाएगा, लोगों में एकदम आग लग जाएगी, यार कैसे किया इसने, कैसे किया, कब किया। तो ये चीज जरूर से ट्राई करना, ठीक है। मेक अ रोड मैप। अब आपने गोल्स बना लिया, क्या करना क्या नहीं करना, आपने एक बना लिया, लेकिन अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक रोड मैप जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा। What do mean by road map, कि कैसे अचीव करना है। मान लो कि आपको आईएएस ऑफिसर बनना है, आपका एक ड्रीम है, ठीक है। आपने डिसाइड कर लिया कि मेरे को देश की सेवा करनी है एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में, तो Indian administrative service IAS officer मुझे बनना है, कलेक्टर बनना है मुझे। अब कलेक्टर बनने के लिए बहुत सारे प्रोसेस है। सबसे पहले आपको ग्रेजुएट करना पड़ेगा, आपको यूपीएससी का एग्जाम देना पड़ेगा, आपको यूपीएससी में बहुत अच्छा ऑल इंडिया जो रैंक है वो स्कोर करना पड़ेगा। तो ये तीन आपके रोड मैप है फॉर एग्जांपल के तौर पे। तो आपका एक गोल होना चाहिए कि भैया मैं ये वाला ग्रेजुएशन करूंगा, उसके बाद सब्जेक्ट्स क्या क्या होते हैं वो उसमें मुझे पढ़ना है, पॉलिटी सब्जेक्ट है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, ठीक है ना, एनवायरमेंट है, जो भी है वो डिसाइड करोगे। एक रोड मैप, जैसे हम फ्लो चार्ट्स बनाते हैं ना, वैसे रोड मैप तैयार करना पड़ेगा। एंड उसके बाद अपने गोल्स के प्रति एक मेहनत करना स्टार्ट कर देना होगा अचीव करने के लिए। नेक्स्ट कि आपको इनिशिएट करना पड़ेगा। पहला स्टेप जो होता है सबसे हार्डेस्ट स्टेप होता है। हम जब बचपन में चलना सीखते हैं तो पहला स्टेप ही हमारे लिए हार्ड लगता है, लेकिन एक बार जब चलने लग जाते हैं तो हमें बहुत ईजी लग रहा होता है। साइकिल चला रहे, बाइक चला रहे, कार चला रहे, तो पहली पहली बार हर चीज हार्ड लगती है दोस्तों, और हमेशा पहला स्टेप ही बहुत ज्यादा हार्ड लगता है, लेकिन एक बार जो पहला स्टेप ले लेता है ना वो ऑटोमेटिकली अपनी राह पकड़ लेता है, अपने गोल्स के प्रति वो मेहनत करना स्टार्ट कर देता है। तो आपको बस इनिशिएट कर देना है, डेफिनेटली उस चीज का होगा। डायरेक्शंस बदल सकते हैं, रास्ते बदल सकते हैं, लेकिन मंजिल नहीं बदलनी चाहिए दोस्तों। तो मंजिल नहीं बदलने देना है, मेहनत करते रहना है। Next, be consistent about your work. आपके जो वर्क है, आपने जो गोल्स बनाए, आपका जो टास्क है, डेली वर्क है, डेली टास्क है, डेली स्टडी है, फिर डेली जो भी शेड्यूल है, उसके प्रति आपको क्या होना है, कंसिस्टेंट। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। आज कर रहे हो, चार दिन नहीं कर रहे हो, फिर एक दिन किया, फिर दो दिन नहीं किया, फिर तीन दिन किया, एक दिन नहीं किया, ऐसा इरेगुलर करोगे आपका दिमाग भी इरेगुलर परफॉर्म करेगा। रोज करोगे, कंसिस्टेंटी के साथ करोगे, मेहनत करोगे, डेफिनेटली सफलता मिलेगा और एक हैबिट बन जाएगी आपके, आ, बोलते हैं ना, जो डेली शेड्यूल है उसका एक हिस्सा बन जाएगा वो, ठीक है। तो जरूर से इसको करना, फॉलो करना। And last but not the least, achieve it. अपने गोल्स को जो आपने बनाया था, एक समय आएगा, मेहनत करोगे तो अचीव कर लोगे, और जिस दिन अचीव कर लोगे तो उसको एकदम मेहनत किया हुआ जो चीज होता है ना उसको भी सेलिब्रेट करना एक का एक अपना ही अलग मजा होता है। तो अचीव करो और उसको बेहतरीन तरीके से सेलिब्रेट भी करो, डेफिनेटली मजा आएगा आप लोगों को। और आपके माँ बाप के चेहरे पे जो खुशी मिलेगी ना, वो किसी भी कितने भी पैसे की उसका बराबरी नहीं हो सकता। तो जरूर से मेहनत करना, जरूर से आपको सफलता मिलेगी यार। बस मुझे आज इतना ही कहना था, बहुत ज़्यादा मैं नहीं कहना चाहता। तो बस यही था मेरे तरफ से वीडियो, जो उम्मीद करता हूँ आप लोग के लिए बहुत इंटरेस्टिंग रहा होगा, मोटिवेशनल रहा होगा और जरूर से आपको इंस्पायर करेगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को इसी प्रकार इसी के साथ हम एंड करते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.